रूस के राष्ट्रपति vladimir putin पांचवीं बार देश के राष्ट्रपति पद की शपथ लेंगे। मंगलवार को मॉस्को में शपथ ग्रहण समारोह होगा। चुनावों में बड़ी जीत के बाद पुतिन फिर से छह साल के लिए रूस के राष्ट्रपति बन जाएंगे। क्रेमलिन में दोपहर ढाई बजे पुतिन का शपथ ग्रहण समारोह होगा। यूक्रेन से युद्ध के बीच पुतिन को फिर से राष्ट्रपति पद मिलने से पश्चिमी देशों में खलबली मच गई है। यूरोपीय देशों को डर है कि पुतिन बाल्टिक सागर या पोलैंड में नया वॉर फ्रंट खोल सकते हैं। शपथ ग्रहण से ठीक पहले पुतिन ने रूस की सेना को परमाणु हथियारों का अभ्यास करने के आदेश देकर दुनिया में खौफ पैदा कर दिया है। पुतिन ने परमाणु हथियारों के अभ्यास का ऑर्डर यूक्रेन की सीमा पर नेवी और आर्मी को दिया है। पुतिन का यह कहना है कि अभ्यास का मकसद हथियारों की तैयारी और इस्तेमाल परखना है। रूस और यूक्रेन के बीच छब्बीस महीने से युद्ध चल रहा है और वेस्टर्न देशों का ये मानना है कि पुतिन युद्ध को खत्म करने के लिए परमाणु हथियारों का इस्तेमाल कर सकते हैं। यूके देवनाथ जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं, डिफेंस एक्सपर्ट हैं, स्वागत है आपका। यूके देवनाथ जी, पुतिन एक बार फिर से राष्ट्रपति बनने जा रहे हैं और शपथ ग्रहण वो करेंगे, लेकिन पश्चिमी देश इस बात को लेकर चिंतित हैं कि पुतिन का अगला जो कदम होने वाला है वो खतरनाक हो सकता है, परमाणु हमला वो कर सकते हैं, क्योंकि इस युद्ध पर वो चाहते हैं कि हर हाल में जीत हासिल की जाए। यूके देवनाथ जी हमारे साथ अभी जुड़ेंगे, फिलहाल आवाज नहीं पहुंच पा रही है, दोबारा उनसे बातचीत करने की कोशिश करेंगे, लेकिन ये बड़ी जानकारी, पांचवी बार रूस के राष्ट्रपति पुतिन बनेंगे और शपथ ग्रहण के लिए तैयारियां चल रही हैं। कल शपथ ग्रहण होगा। अमेरिका और नाटो में इससे खलबली मची हुई है, क्योंकि चिंता इस बात को लेकर है कि पुतिन अब अगला घातक कदम उठाने वाले हैं। यूके देवनाथ जी हमारे साथ जुड़ गए हैं। यूके देवनाथ सर, एक बार फिर से पुतिन राष्ट्रपति बन रहे हैं और आ, शपथ ग्रहण उनका कल होगा, लेकिन चिंता पश्चिमी देशों को भी है, नाटो देशों को भी है कि आखिर आ, उनका अगला कदम कितना घातक होगा, क्योंकि परमाणु हमले की भी वो धमकी दे चुके हैं।
जी हाँ, पुतिन को अब एक ही चिंता सता रही है कि आने वाली जो पीढ़ियां हैं रूस की, वो ये याद रखें कि एक बार उन जैसा एक महान नेता बना था जिसने कि रूस को अपनी पुराना जो ग्लोरीफाइड सोवियत रशिया का एक इमेज था उसमें पुतिन ने जीत दिलाई। अभी पुतिन की दिक्कत ये आ रही है कि दो साल के युद्ध के बावजूद वो यूक्रेन में अपनी फौज को जीत की तरफ नहीं ले जा पाए हैं। इसलिए वो बार-बार अपनी न्यूक्लियर फोर्सेस को अलर्ट रहने की आदेश देते हैं, न्यूक्लियर फोर्सेस को एक्सरसाइज पर डिप्लॉय कर रहे हैं।
हम्म
ये उनका तरीका है पश्चिमी देशों को दिखाने का कि अगर जरूरत पड़ी तो शायद रूस, क्रेमलिन अपनी न्यूक्लियर फोर्सेस का इस्तेमाल करके यूक्रेन को या पश्चिमी देशों को नुकसान पहुंचाना सक-, सकता है। तो ये उनका एक बहुत फाइन बैलेंसिंग एक्ट है।
हम्म
हमें ये देखना पड़ेगा कि असल में क्या वो ऐसा करेंगे।
जब तक वो न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल नहीं करते हैं तब तक रूस सेफ है। पश्चिमी देशों ने बार बार ये कहा है कि अगर रूस न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल करेगा तो सेकेंडरी स्ट्राइक में पश्चिमी देश, नेटो, अमेरिका भी अपने न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल करके रूस पर काउंटर अटैक करेंगे।
हम्म
तो ये तो फिर वो मैड वाली बात हो गई। पुराने जमाने में कॉन्सेप्ट था M A D, mutually assured destruction. रूस अपनी न्यूक्लियर हथियार का इस्तेमाल करेगा, जवाब में पश्चिमी देश भी रूस के ऊपर न्यूक्लियर हथियारों का इस्तेमाल करेंगे। दोनों ही आपस में एक दूसरे को बहुत ही भयंकर क्षति पहुंचाएंगे। ऐसा शायद नहीं होना चाहिए, ये पुतिन को भी मालूम है। जी।
हम्म अब सर, क्योंकि छह साल के लिए राष्ट्रपति बनने वाले हैं पुतिन, किन चीज़ों का उनको ख्याल रखना चाहिए ताकि जित जिस तरह से उनकी आलोचना हो रही है, जितने सख्त कदम वो उठा रहे हैं, उससे बचा जा सके, क्योंकि इसका केवल खामियाजा ही भुगतना पड़ेगा आने वाले वक्त में, पूरे विश्व भर के लिए चिंता का सबब बन चुका है।
जी हाँ, पुतिन चाहते हैं कि यूक्रेन जो है वो रूस के पाले में आ जाए। अब अगर पुतिन लगातार अपनी फौज का इस्तेमाल करके जबरदस्ती यूक्रेन को अपने साथ मिलाना चाहेंगे तो इसके लिए उनको बहुत ज्यादा तादाद में फौज की और हथियारों की जरूरत पड़ेगी। हमने देख लिया कि पिछले दो साल में रूस के पास जो भी फौज है या रूस के पास जो भी हथियार है, उससे वो ज़ेलेंस्की को डरा नहीं पा रहा पा रहे हैं। तो दूसरा तरीका क्या है? मेरे ख्याल से दूसरा तरीका यही है कि आ, पुतिन को अब कोशिश करनी पड़ेगी कि यूक्रेन के जो लोग हैं वो किसी तरह से रूस के लोगों को अपना शुभ आकांक्षी मान ले। इसके लिए पुतिन को शायद आस्ते आस्ते अपना युद्ध का जो रौद्र रूप है वो कम करना पड़ेगा।
हम्म
लेकिन लेकिन समझने की बात है कि उनकी पर्सनालिटी ऐसी है कि वो कभी भी जब उनको एक मौका मिलता है सॉफ्ट रुख रुख या हार्ड रुख अख्तियार करने का, पुतिन की पर्सनालिटी, साइकोलॉजिकल प्रोफाइलिंग ऐसी है कि वो हमेशा हार्ड रुख अपनाते हैं। तो वो तो क्रेमलिन को यही आदेश देंगे कि यूक्रेन के ऊपर और भयंकर हमला करेंगे।
जी
लेकिन इससे रशियन फौजों को पिछले दो साल से कोई सफलता नहीं मिली है। और भयंकर हमला करेंगे पुतिन तो यूक्रेन में और ज्यादा नुकसान हो जाएगा।
हम्म
यूक्रेन की इंफ्रास्ट्रक्चर, रोड, रेलवे, कारखाने और ज्यादा नष्ट हो जाएंगे।
हम्म
पुतिन को लेकिन उसको मुझे स्ट्रेटेजिक विक्ट्री कहते हैं कि ज़ेलेंस्की यूक्रेन को छोड़ के भाग गए या यूक्रेन के लोगों ने ज़ेलेंस्की को हटा दिया, ऐसा नहीं।
बिल्कुल यूके देवनाथ सर, जो बात आप कर रहे हैं वो वाकई गौर करने वाली है, लेकिन आ, मानवता को आधार मानते हुए एक मिसाल कायम करनी चाहिए। जो पावरफुल देश है उन्हें इस तरह कमज़ोर देशों पर अटैक नहीं करना चाहिए, और इस तरह से अगर सख्ती दिखाते रहेंगे पुतिन और मनमानी करते रहेंगे तो आने वाले दिनों में आ, मुश्किलें बहुत ज़्यादा बढ़ सकती हैं उनकी, क्योंकि पश्चिमी देश भी नाराज़ हैं और नाटो भी पूरी तैयारी के साथ सामने खड़ा है। विश्व युद्ध भी आ, हो सकता है, तमाम तरह की आशंकाएं हैं। आगे भी हम आपसे चर्चा करेंगे। फिलहाल बहुत शुक्रिया तमाम बातचीत के लिए।